Hello friends, welcome to government job genuine notification YouTube channel. आज का वीडियो उन सभी कैंडिडेट के लिए, उन सभी स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है जो Indian army as an officer join करना चाहते हैं। हम आज इस वीडियो में 17 ways के बारे में जानेंगे जिनसे आप Indian Army join कर सकते हैं एज an officer. बहुत ही, बहुत से कैंडिडेट को नहीं पता है कि कुछ एंट्रीज हैं, कोर्सेज हैं जिनमें अगर आप अप्लाई करते हैं तब आप Indian Army main officer बन सकते हैं। अगर आप टेंथ पास हैं, ट्वेल्थ पास हैं, आपने ग्रेजुएशन कर लिया है या आप पीजी किए हुए हैं, सभी स्टूडेंट के लिए, कैंडिडेट के लिए आपकी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंगली हम एंट्रीज देखेंगे, एंट्रीज स्कीम एंड कोर्सेज जिनके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। इनफैक्ट यहाँ पर हम ये भी जानेंगे कि इंजीनियरिंग के जो स्टूडेंट हैं या बीई बीटेक जिन्होंने किया हुआ है वो किस स्कीम के लिए कहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, एलएलबी के लिए या बीबीएससी या एनी ग्रेजुएट कैंडिडेट भी किन स्कीम के लिए, एंट्रीज स्कीम के लिए या कोर्सेज के लिए एलिजिबल रहते हैं। और साथ ही हम जानेंगे कि इनके जो नोटिफिकेशंस हैं साल में कितने बार आते हैं और किन मंथ्स में आते हैं, क्योंकि मैक्सिमम जो, अ, एंट्रीज स्कीम है, कोर्सेज हैं, उनके लिए साल में दो बार नोटिफिकेशन पब्लिश किए जाते हैं। सो अगर आप इस साल भी देना चाहते हैं तो हो सकता है कि अभी आप दे सकते हो। ओके, सो इसमें हम एलिजिबिलिटी एंड नोटिफिकेशन ब्रीफली जानेंगे क्योंकि ये जो वीडियो है काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसलिए इन सभी का सेपरेट वीडियो मैं अलग से अप-, अपलोड करूंगी जिनमें आपको फुली एक्सप्लेन करूंगी। अगर आप चाहते हैं कि Indian Army या defense में officer बनना और आप सेपरेट वीडियो जल्द से जल्द चाहते हैं तो अब आप कमेंट जरूर कीजिएगा, जिससे मुझे पता चलेगा कि आप इन सभी के जो एंट्रीज कोर्सेज हैं इनके बारे में डिटेल चाहते हैं, तो मैं जल्द से जल्द वीडियो अपलोड करूंगी। सो चलिए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं entry schemes और कोर्सेज के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे आफ्टर ट्वेल्थ। अगर आप after 12th Indian Army join करना चाहते हैं, defense में आप जाना चाहते हैं, तो फर्स्ट जो इसमें एग्ज़ाम होता है वो है NDA, national defence academy इसका फुल फॉर्म है। इसमें अगर हम वैकेंसीज की बात करें तो 320 वैकेंसीज निकलती हैं एक साल में, जिसमें आर्मी में 208, एयरफोर्स में 70 एंड नेवी के लिए 42। यानी ये एग्जाम क्लियर करने के बाद आप army, air force and navy में जा सकते हैं। अगर हम बात करें नोटिफिकेशन की कि ये जो इसका नोटिफिकेशन है वो साल में कितने बार होता है, तो अभी ये क्लियर हुआ कि साल में दो बार इसका नोटिफिकेशन आउट होता है। और ये जो नोटिफिकेशन है वो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ या फिर जो डेली न्यूज़पेपर है इसमें आप जून एंड दिसंबर में नोटिफाइड किया जाता है, यूपीएससी की तरफ से इसका नोटिफिकेशन आता है। सो अगर आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं, ट्वेल्थ पास हैं आप साइंस स्ट्रीम से, अनमेरिड मेल कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है TES 10+2 technical entry scheme.
टेक्निकल entry scheme के लिए अगर हम वैकेंसीज देखें तो वैकेंसीज पर कोर्स 90 है, ट्वाइस अ ईयर, साल में दो बार होता है, जिसमें इसका जो notification है वो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ या डेली न्यूज़पेपर में पब्लिश किया जाएगा। एंड इसकी जो मंथ है वो मई, जून एंड अक्टूबर, नवंबर में notification आउट होता है। इसके लिए आपका ट्वेल्थ पास पीसीएम से होना चाहिए, मिनिमम 70% मार्क्स के साथ अनमेरिड मेल कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सो आफ्टर ट्वेल्थ आप ये दो एग्जाम क्लियर करने के बाद Indian Army join कर सकते हैं, एज an officer आप defense में जा सकते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे after graduation. अगर आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया है तब आप Indian Army kaise join कर सकते हैं। तो इसमें दो तरह से notification आते हैं, एक तो यूपीएससी की तरफ से आता है, सबसे पहले हम उसी को क्लियर करेंगे। यूपीएससी के द्वारा जो after graduation notification आता है उसमें IMA and OTA SSC non tech के लिए आता है। सो इसमें फर्स्ट हम आईएम के बारे में जानेंगे। इसका फुल फॉर्म है इंडियन मिलिट्री एकेडमी डायरेक्ट। इसमें 200 वैकेंसीज पर कोर्स रहती हैं, साल में दो बार आता है। इसका notification यूपीएससी के द्वारा पब्लिश किया जाता है जुलाई एंड नवंबर में। एनी ग्रेजुएट कैंडिडेट एलिजिबल रहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। अनमेरिड कैंडिडेट इसमें अप्लाई करेंगे। एंड नेक्स्ट जो है वो है O T A S S C non tech. UPSC के द्वारा इसके लिए भी जो notification आउट होता है, इसको हम officers training academy non technical main के लिए है। टोटल वैकेंसीज इसमें पर कोर्स 175 रहती है, साल में दो बार notification आता है। एंड ये जो notification है वो जुलाई एंड नवंबर में आता है। अब मैं आपको बता दूं, ये जो after graduation यूपीएससी के द्वारा जो होता है notification आउट, भर्ती की जाती है, उसमें IMA and OTA SSC non tech दोनों के लिए आपको सीडीएसई एग्जाम देना होता है। इसके लिए भी एनी ग्रेजुएट कैंडिडेट एलिजिबल रहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। अनमेरिड कैंडिडेट, मेल कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकेंगे, ठीक है। नेक्स्ट अब हम देखेंगे आफ्टर ग्रेजुएट आप कौन से अदर, ये तो यूपीएससी के द्वारा थी, अब कुछ जो notification है वो यूपीएससी के द्वारा पब्लिश नहीं किए जाते हैं, उसमें है SSC JAG. JAG means जज एडवोकेट जनरल। ओके, सो इसमें 10 वैकेंसीज पर कोर्स रहती हैं, साल में दो बार होता है और इसके जो notification है वो जुलाई, अगस्त एंड जनवरी फेब में पब्लिश किया जाता है। एलिजिबिलिटी की अगर हम बात करें तो इसमें ग्रेजुएशन विथ एलएलबी मिनिमम 55% मार्क्स के साथ अनमेरिड मेल कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा जो सेकंड है वो है SSC NCC. SSC means short service commission. So NCC SPL entry, ये मेन के लिए हम बात करें, फीमेल की बात नहीं कर रहे हैं। इसमें वैकेंसीज 50 पर कोर्स वैकेंसी रहती है, ट्वाइस अ ईयर, साल में दो बार इसके notification आते हैं जो कि जून एंड दिसंबर में आते हैं। और ये जो notification है वो directorate general recruiting AG branch से इसके notification आउट होते हैं। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट जो है ग्रेजुएट टेक्निकल एंट्रीज। ग्रेजुएट अगर आप टेक्निकल साइड से हैं तब आप कौन-कौन सी entry schemes हैं जिनमें आप अप्लाई कर सकते हैं। इनको अगर आप क्लियर करते हैं, इनके माध्यम से आपको टेक्निकल एंड इंजीनियरिंग विंग में officer के तौर पर शामिल होने का मौका मिलता है, ठीक है। इसमें सबसे पहले हम जानेंगे, इसमें जो फर्स्ट है वो है यूईएस।
यूनिवर्सिटी entry scheme, इसके द्वारा आप परमानेंट कमीशन officer के लिए आवेदन कर सकते हैं। वैकेंसीज पर कोर्स 60 है, साल में एक बार होता है और इसका जो notification है वो जून जुलाई में आता है। एलिजिबिलिटी में देखें तो इंजीनियरिंग स्ट्रीम के final year, pre final year student and unmarried male candidate इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है टीजीसी, टेक्निकल एंट्रीज में ही है ये टीजीसी। इसके लिए वैकेंसी पर कोर्स 60 है, साल में दो बार ये होता है। इसका notification मार्च अप्रैल और सितंबर अक्टूबर में पब्लिश होता है। बीई बीटेक एंड इंजीनियरिंग में आपने किया हुआ है, अनमेरिड मेल कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल रहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। मैं आपको एक बार फिर से कंफर्म कर दूं कि मैं यहाँ पर सिर्फ मेल कैंडिडेट के बारे में अभी बात कर रही हूँ। नेक्स्ट इसमें रहेगा एसएससी टेक्निकल, ये भी टेक्निकल एंट्रीज में ही आएगा। शॉर्ट सर्विस कमीशन टेकमैन के लिए इसमें 100 पर कोर्स वैकेंसीज रहती हैं, साल में दो बार होता है, जून जुलाई एंड दिसंबर जनवरी में इसका notification आउट होता है। इंजीनियरिंग डिग्री आपने की हुई है, आप अनमेरिड हैं, तब आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट है टेक्निकल एंट्रीज में वो है AEC main army educational corps. इसमें आप एज अ टीचर अगर आप या इंस्ट्रक्टर के तौर पर आप आर्मी में अपनी सेवा देनी होती है तो अगर आप इसमें इस तरह से ज्वाइन करना चाहते हैं तब आप एईसी दे सकते हैं। इसके लिए टोटल वैकेंसीज 20 पर कोर्स रहती है, साल में दो बार होता है, मार्च अप्रैल एंड सितंबर अक्टूबर में इसका notification आउट होता है। एलिजिबिलिटी की बात करें तो आपने M A M S C notified subjects, जिस भी सब्जेक्ट से notification में आपको क्लियर कर दिया जाता है उससे अगर आपने एम ए एम एस सी किया है, मैरिड एंड अनमेरिड दोनों ही कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल रहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट अब हम इसमें बात करने वाले हैं सर्विस एंट्री के बारे में। अगर आप आर्मी में सैनिक के रूप में अगर आप अपनी जॉब दे रहे हैं और आप इसमें officer बनना चाहते हैं तो इसके लिए भी कुछ एंट्रीज स्कीम्स हैं। सर्विस एंट्री स्कीम जिसको कहते हैं, जिसमें फर्स्ट है एसीसी। इसमें आप 75 टोटल वैकेंसीज पर कोर्स है, ट्वाइस इन अ ईयर, साल में दो बार होता है। इसकी वैकेंसी जो notification है वो मार्च एंड अगस्त में आता है। ट्वेल्थ पास आपका होना जरूरी है और आपकी जो सर्विस है उसको दो साल कंप्लीट हो गए हों। मैरिड एंड अनमेरिड दोनों ही कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा जो नेक्स्ट है सर्विस एंट्री में उसमें है PCSL, permanent commission specialist entry. इसमें वैकेंसीज 100 रहती हैं, साल में एक बार होता है और इसका जो notification है वो अप्रैल एंड जुलाई में निकलता है। जो notification मंथ है वो टेंटेटिव है, इसलिए अप्रैल से जुलाई तक आपका notification आता है और 10 ईयर आपकी सर्विस को अगर हो गए हैं तो इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है इसमें एससीओ। इसके लिए पर कोर्स 100 वैकेंसी है, साल में दो बार होता है। इसकी भी मंथ जो notification मंथ है वो टेंटेटिव है, सो इसमें भी अप्रैल से जुलाई तक आपका जो notification है पब्लिश होता है। एलिजिबिलिटी की बात करें तो आपकी सर्विस को 5 ईयर अगर कंप्लीट हो गए हैं तब आप एससीओ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा एक और एंट्री स्कीम है जिसको मिसलेनियस एंट्री स्कीम कहते हैं। इसके द्वारा आप T A, R V C, A M C, A P S के लिए अप्लाई करते हैं। तो इसमें सबसे पहले हम टी ए जानेंगे। T A means territorial army. इसके लिए पर कोर्स वैकेंसीज notified by line directorate. So इसमें अभी कंफर्म नहीं रहती है, साल में दो बार होता है एंड इसका जो नोटिफिकेशन है वो भी टेंटेटिव मंथ है, इसमें क्लियर नहीं है कि किस मंथ में आपका नोटिफिकेशन आने वाला है। एलिजिबिलिटी की अगर हम बात करें तो एनी ग्रेजुएट कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं, married and unmarried candidate. Next हम इसमें बात करेंगे आरवीसी। इसके लिए पर कोर्स वैकेंसीज नोटिफाइड नहीं है, मींस जो मिसलेनियस जो एंट्री स्कीम है उसमें कोई भी आरवीसी हो या टीए हो, एएमसी हो, एपीएस हो, सभी के लिए number of vacancies and notification month clear नहीं होता है, टेंटेटिव है। सो, अगर आप आरवीसी के लिए एलिजिबल रहते हैं, बीबीएससी या एनिमल हस्बेंड्री में आपने कंप्लीट कर लिया है, मैरिड एंड अनमैरिड दोनों ही कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा जो नेक्स्ट है वो है AMC NT, army medical corps. तो इसके लिए भी आप कर सकते हैं। इसमें भी जैसे कि मैंने बताया वैकेंसीज के बारे में तो क्लियर नहीं है, लेकिन इसमें जो क्वालिफिकेशन है मिनिमम टेंथ पास मांगी जाती है। Married and unmarried both candidate इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसे अभी आप नहीं समझ पा रहे होंगे, लेकिन जब मैं सेपरेट वीडियो अपलोड करूंगी उसमें आपको फुली एक्सप्लेन हो जाएगा, जिससे आपको क्लियर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट होता है मिसलेनियस एंट्री में एपीएस। इसके लिए जो एलिजिबिलिटी रखी गई है वो भी टेंथ पास है, married and unmarried both candidate eligible रहते हैं, अप्लाई इसमें कर सकते हैं। सो, इनके लिए अभी जो डेट क्या रहती है, किस मंथ में नोटिफिकेशन आता है, ये अभी क्लियर नहीं है। इसके अलावा एमएनएस के द्वारा भी भर्ती की जाती है, लेकिन उनके लिए सिर्फ फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकती हैं। ओके, सो आज हमने इस वीडियो में ब्रीफली जाना उन 17 ways के बारे में, जैसे आप आफ्टर टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन आप किस तरह से आर्मी ज्वाइन कर सकते हैं। इन पर मैं सेपरेट वीडियो बनाने वाली हूँ, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि जल्द से जल्द मैं वीडियो अपलोड कर दूँ, क्योंकि आपने देखा साल में दो बार ज़्यादातर जो नोटिफिकेशन है साल में दो बार आते हैं, तो मे बी आपको इसके लिए आप एलिजिबल हों और आप अप्लाई कर सकें। तो इसके लिए अगर आप चाहते हैं मैं जल्द से जल्द वीडियो अपलोड करूँ तो कमेंट कीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आने पर मुझे पता चलेगा कि आप इस तरह के वीडियोस चाहते हैं, तो मैं जल्द से जल्द सारे वीडियोस अपलोड करने की कोशिश करूँगी। Thank you.